नमस्ते मेरे किसान भाइयों, आपका WorldofAgro चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ DuPont के pexalon और syngenta के chess keetnashak की। इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ subscribe करें। तो आपका कीमती समय ना ख़राब करके आपको सबसे पहले ये बता दूँ कि ये दोनों ही keetnashak आप केवल dhaan की फसल पर लगा सकते हैं। तो आप समझते हैं कि ये दोनों keetnashak dhaan पर किन कीटों को मार सकते हैं और इन keetnashak को dhaan पर लगाने का प्रति एकड़ खर्चा कितना बैठेगा और इन दोनों में से कौन सा keetnashak आपके लिए किफ़ायती होगा। तो पहले बात करते हैं DuPont के pexalon keetnashak की। तो इस keetnashak में जो टेक्निकल आता है वो है ट्राइफ्लूमेजोप्रिम दस परसेंट एस सी। ये keetnashak DuPont के अलावा फ़िलहाल कोई और कंपनी नहीं बनाती है। ये keetnashak dhaan पर brown plant hopper, white back plant hopper और green leaf hopper जैसे कीट को मार सकता है। ये keetnashak आपको रोपाई के लगभग 45 से 60 दिन बाद सिर्फ एक ही बार लगाना है। इसकी खासियत ये है कि ये keetnashak लगभग 21 दिन तक आपकी dhaan की फसल को सुरक्षित रख सकता है, जो कि किसी भी keetnashak के मुकाबले लगभग 7 से 10 दिन ज़्यादा है। तो DuPont के pexalon keetnashak को आपको इन कीटों को मारने के लिए चौरानवे से 100 एम एल दो सौ लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ तक लगाना है। अब क्योंकि इस keetnashak के चौरानवे एम एल के पैक की कीमत लगभग साढ़े पंद्रह सौ रुपये तक की आती है, तो इस keetnashak को dhaan पर लगाने का खर्चा लगभग 1550 से 1660 रुपये प्रति एकड़ तक आएगा। अब बात करते हैं syngenta के chess के dhaan पर उपयोग की। तो syngenta के chess keetnashak में जो टेक्निकल आता है वो है पाइमेट्रोजीन 50% डब्ल्यू जी, यानी कि वेटेबल ग्रेन्यूल्स। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस keetnashak की इलीगल मैन्युफैक्चरिंग भी हो रही है, तो आप सावधानी रखें और असली प्रोडक्ट ही खरीदें ताकि आपकी फसल को नुकसान ना हो। तो ये keetnashak dhaan पर सिर्फ और सिर्फ brown plant hopper को मार सकता है। तो brown plant hopper से dhaan की फसल को बचाने के लिए ये keetnashak आप 120 ग्राम 200 लीटर पानी में मिलाकर प्रति एकड़ तक लगा सकते हैं। अब क्योंकि syngenta के chess keetnashak के 120 ग्राम के पैक की कीमत लगभग नौ सौ नब्बे रुपये तक की आती है, तो इस keetnashak को dhaan पर लगाने का खर्चा लगभग नौ सौ नब्बे रुपये प्रति एकड़ तक का बैठेगा। तो इससे ये बात क्लियर हो गई कि अगर आप dhaan को सिर्फ brown plant hopper से बचाना चाहते हैं तो syngenta के chess keetnashak को लगाकर साढ़े पाँच सौ से छः सौ रुपये तक की बचत कर सकते हैं।
पर अगर आप धान की फसल को वाइट बैक प्लांट हॉपर या green leaf hopper जैसे कीट से बचाना चाहते हैं और धान की फसल को लंबे समय तक इन कीटों से सुरक्षित रखना चाहते हैं तो ड्यूपॉन्ट के पेक्सालॉन कीटनाशक को लगाएं। तो ये थी मेरे किसान भाइयों आपके फ़ायदे की बात। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और share करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe करें। धन्यवाद।